बिहार के गया में हर घर गंगा जल का सपना पूरा हो गया है समवार को मुख्यमंत्री ने गंगा जल पूरती योजना का लोकार पड़ किया सियम ने कहा कि घरों के साथ साथ होटलों में भी गंगा जल का पानी पहुचाया जाएगा बिहार के मुख्यमंतरी नितिश कुमार ने समुवार को गंगा जल आपूर्ती योजना सुरुवात की इस मौके पर मुख्यमंतरी ने कहा कि मुझे बहुत खोसी है कि याद से मैं गया में गंगा जल की आपूर्ती शुरू कर दिया उन्होंने कहा कि मौक्ष की भूमी है यहाँ सभी लोग अपने पुरवज के पिंड़ दान करने के लिए आते हैं सियम ने कहा कि रबर्ड डैम के माध्यम से अब फल्गु नदी में पानी सालों भर मिलेगा नितिस कुमार ने कहा कि आज मुझे सच मुछ में काफी खुशी हो रहे है मुख्यमंत्री ने कहा कि बुद्गया में बगवान बुद्ध को ग्यान की प्राप्ती हुई थी इस जगह पर जादा से जादा लोग आएं इसको लेकर काम किया जा रहा है परटक आएंगे तो यहां के लोगों को काफी फायदा मिलने वाला है 78,000 से जदी घरों तक गंगा जल का सप्लाई होगा गयावासियों के घरों तक गंगा जल पहुचाने के लिए करीब 4.500 किलो मिटर तक पाइपलाइन बिछाई गई है आपको बता दे मानपूर के अब गीला में वाटर टेटमेंट प्लांट का उद्गाटन किया गया है पहले फेज में करीब 45,000 से अधिक घरों में और दूसरे फेज में 78,000 से अधिक घरों तक गंगा जल का सप्लाई हो सकेगा अच्छा थी इसकी आपको की हर घर में राजगेर इसके बाद गया बोध गया और बाद में नवादा उसके थोड़ा सा और समय लगेगा लेकिन कल राजगेर का हो गया और आज गया और बोध गया और यहीं से गया और बोध गया के लिए वो सप्लाई में चला जाएगा तो यह है इसी के लिए कि जब कई बार हम लोग देख चुब हैं कि कहीं से आएगा तो इसको एक एक चीज को देखिएगा इतिहासित और मोक्ष की धरती है कि इतिहास आपने भी तु दिया इस भरती के लिए से अब जानते ही हैं कि गर्बी के दिनों में पानी के पीने में थ गंगा जल पहुंचा है तो इसलिए हम लोगों ने तैक किया और उसके लिए पूरा काम किया गया है और बराबर देखी रहे हैं आप लोगों को पता ही होगा कि इतना वार आ कर गें कि अब कौन को साइट नहीं जा करें यहां पर क्या करना है कितना दिन में करना है अब हो गय अब तैयार हो जाएगा तभी शुरू करें तब गया बोधिया का तैयार हो गया तो कमराजगेर आप गया पोधिया के लिए आकर के सब कर रहे हैं और बहुत अच्छा सब लोगों को हर घर उपलब्द होगा और बहुत अच्छा है इतना पढ़िया है और सब इतारे इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए